जल्द ही वर्ष 2024 की शुरुआत होने वाली है। हर कोई चाहता है कि आने वाला वर्ष उनके लिए सुख समृद्धि लेकर आए और मंगलमय हो। अगर आप भी खूब धन कमाने की ख्वाहिश रखते हैं तो आपको नए साल के पहले दिन ही कुछ खास काम कर लेने चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार साल के पहले दिन ये काम कर लेने से साल भर माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। नए साल के पहले ही दिन ये उपाय कर लेने से व्यक्ति को जीवन में कभी भी धन संबंधी समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ता है। नारियल का उपाय। अगर आप लंबे समय से किसी तरह की आर्थिक तंगी से परेशान हैं तो नए वर्ष के पहले दिन ये उपाय ज़रूर करें। साल के पहले दिन सुबह स्नान के बाद स्वच्छ कपड़े पहने और माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु का ध्यान करें। उनकी विधिवत पूजा अर्चना करें। पूजा के दौरान माता लक्ष्मी को एकाक्षी नारियल चढ़ाएँ। पूजा पूरा होने के बाद इस नारियल को लाल रंग के कपड़े में बांधकर इसे अपनी तिजोरी में रख दें। माना जाता है कि इस उपाय को करने से आर्थिक परेशानी दूर हो जाती है। नए साल पर करें चावल के उपाय। अगर आपके पास पैसा नहीं टिकता है या फिर पैसे आते ही खर्च हो जाते हैं तो नव वर्ष के पहले दिन पूरी श्रद्धा के साथ माता लक्ष्मी की पूजा करें। उन्हें एक मुट्ठी साबुत चावल अर्पित करें। पूजा करने के बाद इन चावलों को एक लाल रंग के कपड़े में बांधकर तिजोरी में रख दे। इसमें से थोड़े से चावल निकालकर अपने पर्स में भी रखें। नववर्ष के पहले दिन इस उपाय को करने से हर तरह की आर्थिक तंगी दूर होती है। सुख समृद्धि के लिए करें ये काम। माता लक्ष्मी को कौड़ियाँ बेहद प्रिय है।
वर्ष के पहले दिन स्नान ध्यान करने के बाद माँ लक्ष्मी को सात कौड़ियाँ अर्पित करें और उनसे सुख समृद्धि की प्रार्थना करें। पूजा के बाद इन सारी कौड़ियों को एक लाल रंग के कपड़े में बांधकर तिजोरी में रख दें। माना जाता है कि इस उपाय को करने से घर में हमेशा सुख समृद्धि और खुशहाली बनी रहेगी।